नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों रात को सोते समय कभी भूल कर भी अपने पास ना रखें ये दस चीजें क्यूंकि इससे साक्षात मरत्यू भटकने लगती है दोस्तों आज के समय में अच्छी नीद और सुक चैनबाली नीद किसी व्यक्ति को मिल जाए तो वो बहुत ही किसमत बाला है क्यूंकि आज कल के भाग दोर भरे जीवन में ऐसा जीवन मिल पाना बहुत मुश्किल होता है आज इंसान भारी काम की बज़े से इतना ज्यादा चिंतित रहता है कि सुक और शांती उसके जीवन में है ही नहीं जिससे रात को सोते समय वो आराम से सो सके ऐसे में तनाव के रहते इंसान जब सोता है तो ना जाने कितने सपने उसे दिखाई देते हैं जो उसे परेशान करते हैं और डरा देते हैं और बहीं अगर चैन भरी नीद आपकी ही किसी गलती की बज़े से हासिल ना हो तो इसमें कोई क्या कर सकता है तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको सोते समय किन चीजों से बचना चाहिए दोस्तों अच्छी नीद पाना हर मनुष्य के जीवन का आहम हिस्सा होता है अच्छी नीद लेने के लिए केबल हमारे शरीर को ही नई उर्जा नहीं मिलती बलकि इससे हमारा दिमाग भी ताजगी भरा और अंदर से तंदरुस्त रहता है हर इनसान को 24 गंटे में कम से कम 6 गंटे की नीद जरूर ले ली चाहिए ऐसा करने की सलाह डॉक्टर्स भी देते हैं और शास्त्रों के मताबिक सोते हुए हर व्यक्ति को कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है जिसे आज हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों करपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों सबसे पहली बात बताई गई है रात को ये ध्यान रहे कि सोते समय आप अपना मोबाईल अपने पास ना रखे केबल मोबाईल ही नहीं किसी भी प्रकार के गैजेट्स को कभी अपने पास ना रखे क्योंकि ये काफी नुकसान दायक होते हैं आगे दोस्तों बताया गया है सोते समय भूल कर भी अपने पास या अपने बिस्तर के नीचे जूते या चपल ना रखे ऐसा करने से स्वास्ते संबंदित परेशानिया पैदा होती है दोस्तों आपको ध्यान रहे अगर आप लोहे से बनी या किसी अन्य धातू से बनी चाबी को अपने पास रखकर सोते हैं तो इससे घर में चोरी होने का खत्रा बढ़ जाता है आगे दोस्तों बताया गया है सोने और चांदी से बने किसी भी जेवरात को अपने पास रख कर ना सोए क्यूंकि इससे मनुष्य का भाग्य कमजोर होता है इसके अलाबा दोस्तों बताया गया है सोते समय कभी भी अपने पर्स को अपने सिरहाने ना रखे ऐसा करने से फाल्तू के खर्चें बढ़ते हैं और धनकी हानी भी होती है दोस्तों कुछ लोग सोते समय अपने तकिये के नीचे अकभार और मैकजीन रखकर भी सोते हैं तो हम आपको बतातें ऐसा बिल्कुल भी करना नहीं चाहिए दोस्तों सोते समय सिर के पास नमक रखने की गलती कभी ना करें क्यूंकि ऐसा करने से घर के रिष्टों में लड़ाई जगड़े बढ़ने लगते हैं दोस्तों माननेता तो ये भी है कि रात को कभी भी सोते समय सिर के पास तेल रखकर सोने से मनुष्य का जीवन कठिनाईयों से भड़ जाता है और उसे कभी शांती नसीव नहीं होती मनो रोग जैसी समस्याएं पैदा हो सकती है दोस्तों भास्तु शास्तर के अनुसार सोते समय सिर के पास कभी भी जाडू रखनी नहीं चाहिए इससे घर में नकारात्मकूर्जा का प्रवेश हो जाता है साथ ही इससे धन और जन की हान का खत्रा बढ़ जाता है इतना ही नहीं इसके अलाबा इनसान की किस्मत भी उससे रूठ जाती है